आज की इस वीडियो में आपको Junior Engineer की एक न्यू वैकेंसी है जिसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और यहाँ पर आप देख सकते हैं Junior Engineer सिविल का यहाँ पर पोस्ट है। तो जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो Junior Engineer सिविल के लिए एलिजिबल होंगे जरूर से इसको अप्लाई कीजिएगा। और ये सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर में ये जॉब वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है। अच्छी खासी आपको आपको सैलरी मिलेगी। सभी कुछ मैं आपको एक एक करके इस वीडियो में डिटेल्स में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है जरूर से एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए डिटेल में डिस्कस करते हैं और सभी कुछ आपको एक एक करके बताते हैं। ये इसका नोटिफिकेशन है और अभी जो है यहाँ पर सिविल वालों के लिए वैकेंसी आ चुकी है। पिछले वीडियो में कमेंट्स आ रहे थे कि सिविल वालों के लिए वैकेंसी बताने के लिए, तभी आप अगर आप यहाँ पर डिग्री अगर बी बी टेक कर रखे हैं सिविल में तो अप्लाई कर पाएंगे, अगर आप डिप्लोमा कर रखे हैं सिविल में तो यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। और ये Junior Engineer जेई का पोस्ट है। जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो इसमें इंटरेस्टेड होंगे, एलिजिबल होंगे, जरूर से इसको अप्लाई कर सकते हैं। और ये देख सकते हैं यहाँ पर फोर्टी फाइव थाउजेंड पर मंथ यहाँ पर आपकी सैलरी मिलने वाले, पैंतालीस हज़ार रुपये पर मंथ आपकी यहाँ पर सैलरी मिलने वाली है। तो जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो Junior Engineer के पोस्ट पर वैकेंसी की तलाश कर रहे होते हैं तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको कोई भी जेई और ई की वैकेंसी आती है मैं आपको जरूर से बताता हूँ, चाहे कहीं से भी आती है, सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, सभी वैकेंसी मैं आपको इस वीडियो के इस चैनल के माध्यम से कवर करता हूँ। तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। करें इस वैकेंसी को अप्लाई करने का जो लास्ट डेट है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेवन फरवरी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर तक आप इसको अप्लाई कर पाएंगे। ये इसका लास्ट डेट है, तो इस डेट से पहले जरूर से इसको अप्लाई कर लीजिएगा। अब बात करते हैं कि ये वैकेंसी कहाँ से आ रही है। तो ये जो वैकेंसी है Indian Institute of Technology Information Technology Pune I I I T, यहाँ पर पुणे की तरफ से आपको वैकेंसी यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है। तो ये जो है आपको सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर में आता है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर जो है टोटल इंडिया में twenty Indian Institute of Information Technology है, जिसके अंदर में आपको ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंदर में ये आता है। तो इसके तरफ से आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है वैकेंसी। ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और ये इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर है। यहाँ पर आपको नॉन टीचिंग पोजीशन के लिए वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है, जिसमें जो पोस्ट का नाम है आपको Junior Engineer सिविल का यहाँ पर पोस्ट है, जिसमें कि डिप्लोमा और बी बी टेक दोनों वाले यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसका जो एज लिमिट है फोर्टी फाइव ईयर्स यहाँ पर अपर एज लिमिट है और डिग्री इन सिविल इंजीनियरिंग या कंस्ट्रक्शन इंजीनियरिंग या आर्किटेक्चर इंजीनियरिंग में अगर आप कर रखे हैं बी बी टेक तो यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। एक ईयर का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। और मैं करके दिया गया है कि अगर आप लोग यहाँ पर डिप्लोमा कर रखे हैं सिविल में या कंस्ट्रक्शंस में या आर्किटेक्चर इंजीनियरिंग में तो भी अप्लाई कर पाएंगे। इसमें आपके पास थ्री ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है। डिजायरेबल में करके दिया, जो डिजायरेबल में है वो ज़रूरी नहीं होता है, आपके पास है तो अच्छी बात है, लेकिन जो एसेंशियल में है वो ज़रूरी होता है। तो जो आपके पास अगर आप बी बी टेक कर रखे हैं या डिप्लोमा कर रखे हैं सिविल कंस्ट्रक्शन या आर्किटेक्चर में तो ये आपके पास होना चाहिए। और अगर आपके पास डिजायरेबल में ये सभी नॉलेज है तो अच्छी बात है, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहाँ पर जो आपकी सैलरी अलाउंस है फोर्टी फाइव थाउजेंड पर मंथ आपकी यहाँ पर एस टी सैलरी मिलने वाली है, पैंतालीस हज़ार रुपये पर मंथ ये आपकी सैलरी रहने वाली है। जॉब डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर क्या आपको काम करने होंगे तो वो आपको यहाँ पर डिटेल्स में दिया गया है, तो आप इसको पढ़ सकते हैं। आपको रिपोर्ट करना है registrar triple I T Pune और as advised by the competent authority from time to time, तो आपको बाद में बताया जाएगा। और भी जो भी इसमें डिटेल्स दी गई सभी कुछ मैं आपको एक एक करके बता रहा हूँ, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो भी सारी वैकेंसी आते रहते हैं खास करके जे ई की, इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती रहती है और वीडियो को एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा। अब अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो कैसे इसको अप्लाई करना है, तो आप इसमें सेवन्थ फरवरी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर तक अप्लाई कर सकते हैं। लिंक दिया गया है गूगल फॉर्म के माध्यम से आप इसको अप्लाई कर पाएंगे। तो जो लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो वहाँ पर क्लिक करके आप इसको अप्लाई कर लीजिएगा। इसमें जो है आपको ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिक पर आपको वैकेंसी देखने के लिए मिलेगा और जो इसका सिलेक्शन प्रोसेस है, इंटरव्यू या रिटन टेस्ट भी हो सकता है। यहाँ पर मेंशन है कि अगर जितने भी नंबर ऑफ एप्लीकेशन रिसीव होंगे उसके अनुसार से डिसाइड किया जाएगा कि आपको इसमें इंटरव्यू होगा या रिटन टेस्ट होगा, तो उसके आधार पर आपको ये दिया जाएगा। इसमें बस आपको ऑनलाइन जो गूगल फॉर्म के माध्यम से अप्लाई कर देना है, कहीं पर भी हार्ड कॉपी आपको सेंड करने की ज़रूरत नहीं है, आपको बस ऑनलाइन अप्लाई कर देना है। कैसे आपको अप्लाई करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर मेंशन है कि the interview shall be held in offline mode, तो आपको ये जो है उसके लिए बाद में आपको सूचना दिया जाएगा। इसका जो इंटरव्यू होगा ऑफलाइन मोड में होगा, ऑनलाइन इसकी इंटरव्यू नहीं होगी। इसमें अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक होगा अप्लाई ऑनलाइन के नाम से, उस लिंक पर जैसे क्लिक करोगे तो आप यहाँ पर आ जाओगे। यहाँ पर application form form junior engineer civil का ये एप्लीकेशन फॉर्म है। यहाँ पर आपको सभी कुछ डिटेल्स में फिल करना है। यहाँ से आप जैसे सबमिट कर दोगे तो आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। कोई भी एप्लीकेशन फ़ी आपको पे नहीं करना है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे पहले आपको पूछा जाएगा कि किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, तो यहाँ पर एक ही पोस्ट है junior engineer सिविल का, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। नेम ऑफ एप्लीकेंट, तो आपका जो भी सर्टिफिकेट पे नेम होगा आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना जो फोटोग्राफ है पासपोर्ट साइज वो आपको अपलोड करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ जो भी हो आपका यहाँ पर एंटर कर देना है। उसके बाद age on date of advertisement जो भी आपका एज होगा यहाँ पर आपको फिल कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर फादर्स या हस्बैंड नेम सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद mother's name, marital status, nationality, category जो भी हो आपका। अगर आप फिजिकली हैंडीकैप्ड विकलांग कोटा में आते होंगे तो यहाँ पर यस कीजिएगा, नहीं आते तो नो कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको आधार नंबर आपको डालना है, पासपोर्ट नंबर अगर आपके पास होगा तो यहाँ पर एंटर करना है, कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल एड्रेस, उसके बाद एड्रेस, परमानेंट एड्रेस, उसके बाद जो भी आपका टेंथ में परसेंटेज हो, कौन से ईयर में आप पास किए हैं, उसके बाद इंटरमीडिएट में क्या परसेंटेज है, कौन से ईयर में पास किए हैं, उसके बाद बैचलर डिग्री में क्या परसेंटेज है और कब पास किए हैं, मास्टर डिग्री, तो जो भी एप्लीकेबल हो सभी कुछ आप यहाँ पर मेंशन कर दीजिएगा। एक्सपीरियंस यहाँ पर कहाँ पर किए हैं, उसका सर्टिफिकेट क्या है, सभी कुछ आपको यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद सभी जो भी डिटेल्स इसमें मांगे जा रहे हैं, रिज्यूम आपको लास्ट सेंड कर देना है और सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपको इसको सबमिट कर देना है। ये फॉर्म हो जाएगा सबमिट। उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, हार्ड कॉपी और वगैरह सेंड नहीं करना है, तो इतना तक आपको कर देना है, तो ये फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। तो ये था इसका डिटेल इन्फॉर्मेशन। I hope आप इसको समझे होंगे। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और थैंक यू। वीडियो को जरूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और टेलीग्राम चैनल, व्हाट्सअप ग्रुप और व्हाट्सअप चैनल से ज्वाइन होना मत भूलिएगा। सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।